Good evening my dear friends, YouTube channel के Hitler Academy पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज आप लोगों के सामने कई दिनों के बाद political science से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को लेकर आए हैं, जो very very most important for all examination, जो सभी एग्जामिनेशन की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। So I hope that you will like my video and share. मैं आशा करता हूं कि आप लोग वीडियो पसंद करेंगे और शेयर भी करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से आशा करते हैं कि वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। ओके गाइस, तो फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Very very most important question है political science का। बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Very very most important question, Bengal का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? आंसर है इसका वॉरेन हेस्टिंग्स। वॉरेन हेस्टिंग्स जो है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, ईस्ट इंडिया कंपनी पर संसदीय नियंत्रण का प्रथम प्रयास किस अधिनियम के तहत किया गया था? ईस्ट इंडिया कंपनी पर संसदीय नियंत्रण का प्रथम प्रयास किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो आंसर है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर। आपका रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में बना था और उसी के तहत जो है आपका ईस्ट इंडिया कंपनी पर जो है नियंत्रण रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित किया गया था? सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Lord William Bentinck. Lord William Bentinck जो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में भारत का गवर्नर जनरल बनकर हिंदुस्तान आया था, यह भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दास प्रथा को गैर कानूनी किस अधिनियम के द्वारा घोषित किया गया था? दास प्रथा को गैर कानूनी किस अधिनियम द्वारा घोषित, गैर घोषित किया गया था? तो अठारह सौ तैंतीस चार्टर अधिनियम के द्वारा, अठारह सौ तैंतीस चार्टर अधिनियम के द्वारा दास प्रथा को जो है गैर कानूनी घोषित किया गया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, सती प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल ने किया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सती प्रथा का अंत किस गवर्नर जनरल ने किया? तो आंसर है इसका है Lord William Bentinck. Lord William Bentinck ने सती प्रथा का अंत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन सेवन की तरफ चलते हैं। प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली किस एक्ट के द्वारा समाप्त कर दिया गया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली को किस एक्ट के द्वारा समाप्त कर दिया गया था? तो यह है अठारह सौ उन्नीस सौ पैंतीस एक्ट के द्वारा। उन्नीस सौ पैंतीस एक्ट के द्वारा जो है भारत में द्वैत शासन प्रणाली को, प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, किस अधिनियम के तहत, किस अधिनियम के तहत बर्मा भारत से अलग हुआ? किस अधिनियम के तहत बर्मा भारत से अलग हुआ? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यह भारत सरकार अधिनियम 1935, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा दी गई? राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति किस अधिनियम के द्वारा दिया गया? तो ऐसा है इसका भारत सरकार अधिनियम 1935, भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने का अधिकार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन कब भारत आया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन कब भारत आया? तो आंसर है 1946 ईस्वी में। 1946 ईस्वी में कैबिनेट मिशन भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिम सरकार का गठन किस योजना के तहत किया गया था? अंतरिम सरकार का गठन किस योजना के तहत किया गया था? तो आंसर है इसका कैबिनेट मिशन। कैबिनेट मिशन के द्वारा अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अंतरिम सरकार का गठन कब किया गया? तो आंसर है 2 सितंबर 1946 ईस्वी को। 2 सितंबर 1946 ईस्वी को अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस योजना के तहत भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था? किस योजना के तहत भारत और पाकिस्तान, भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था? तो आंसर है इसका माउंटबेटन योजना के द्वारा। माउंटबेटन योजना के द्वारा भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। ओके गाइस, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14 है, 30 जून 1948 तक अंग्रेजों द्वारा भारत छोड़ने की घोषणा किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री के द्वारा की गई थी? 30 जून 1948 ईस्वी को अंग्रेजों द्वारा भारत छोड़ने की घोषणा किस ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने की थी? तो आंसर है इसका क्लीमेंट एटली ने। क्लीमेंट एटली ने भारत को 30 जून 1948 तक अंग्रेजों को भारत छोड़ने का घोषणा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो आंसर है इसका लॉर्ड माउंटबेटन। यह भारत, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में आपका, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? इसके पहले हम लोगों ने देखा यह स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे लॉर्ड माउंटबेटन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है आपका, स्वतंत्र भारत का प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन था? तो आंसर है इसका चक्रवर्ती राजगोपालाचारी। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी जो है स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संविधान सभा की स्थापना कब की गई थी? तो 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को संविधान सभा की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, तेरह दिसंबर 1946 को उद्देश्य प्रस्ताव को किसने प्रस्तुत किया था? तेरह दिसंबर 1946 ईस्वी को उद्देश्य प्रस्ताव को किसने प्रस्तुत किया था? तो आंसर है पंडित जवाहरलाल नेहरू। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उद्देश्य प्रस्ताव को तेरह दिसंबर 1946 ईस्वी को प्रस्तुत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जन गण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया? यानी नेशनल एंथम को जो है राष्ट्रगान के रूप में कब अपनाया गया था जनगण मन को? तो आंसर इसका 24 जनवरी 1950 को, यानी 24 जनवरी 1950 ईस्वी को जनगण मन के को भारत के राष्ट्रगान के रूप में स्वीकार किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत शासन द्वारा अशोक चक्र को राजकीय चिन्ह के रूप में कब स्वीकार किया गया था? भारत शासन द्वारा अशोक चक्र को राजकीय चिन्ह के रूप में कब स्वीकार किया गया था? तो आंसर है 26 जनवरी 1950 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब स्वीकार किया गया था? भारतीय संविधान को संविधान सभा द्वारा कब स्वीकार किया गया था? तो आंसर है इसका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो आंसर है V N Rao. V N Rao को संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार नियुक्त किया गया था। Next question and last question, भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? भाषा के आधार पर सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया था? तो आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश का जो है एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में भाषा के आधार पर गठन किया गया था। ओके गाइस, आज के लिए बस इतना ही। Very important question for all examination, और आशा करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगेगा, और वीडियो आप अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Okay guys, okay bye, see you again next time. Okay.